पूर्व काल में भस्मासुर नाम का एक राक्षस हुआ करता था। उसको समस्त विश्व पर राज करना था। अपने इसी प्रयोजन को सिध्ध करने हेतू वह शिव की कठोर तपस्या करता है। अंत में भोले नात उसकी बरसों की गहन तपस्या से प्रसन्न होकर उसके सामने प्रकट होते हैं। शिव उसे वर्दान मांगने के लिए कहते हैं। तब भस्मासुर अमरत्व का वर्दान मांगता है। अमर होने का वर्दान स्रिष्टी विरुद्ध विधान होने के कारण शंकर भगवान उसकी यह मांग नकार देते हैं। तब भस्मासुर अपनी बचाकर शंकर भगवान विश्णू की शरण में जाते हैं और उन्हें पूरी बात बताते हैं भगवान विश्णू फिर भस्मासुर का अंत करने के लिए मोहिनी रूप रचते हैं भस्मासुर जब भटक भटक कर शिवजी को भस्म करने के लिए ठूंड रहा होता है तब मोहीनी उसके समीप प्रकट हुआती है। उसकी सुन्दरता से मुग्ध होकर भस्मासुर वहीं रुख जाता है और मोहीनी से विवाह का प्रस्ताव रख देता है। मोहीनी जवाब में कहती है कि वह सिर्फ उसी युवक से विवाह करेगी जो उसकी तरह नृत्य में प्रवीन हो। झाल